Hello friends, welcome back to positive approach. This is Nitesh Bhardwaj. कैसे हो आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम जानेंगे South India Chola and other states के बारे में। तो आइए तो बिना वक्त गवाए वीडियो को शुरू करेंगे। सबसे पहले जो हमारी डायनेस्टी है, हम पढ़ेंगे pala dynasty के बारे में। pala dynasty के जो फाउंडर थे वो कौन थे? pala dynasty के जो फाउंडर थे वो थे गोपाला जी, और 750 एडी से लेकर 770 एडी तक के जो है इनका कार्यकाल रहा है। और pala dynasty के जो पावरफुल रूलर थे वो कौन थे? देवपाल थे। और जो pala dynasty के जो फाउंडर थे गोपाला थे, उनके पुत्र का नाम था धर्मपाल, जिन्होंने जो है विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की क्या है स्थापना की थी और रिनोवेशन की थी नालंदा यूनिवर्सिटी की। नालंदा यूनिवर्सिटी कब बनी थी? नालंदा यूनिवर्सिटी बनी है फिफ्थ सेंचुरी में। और किसके द्वारा जो है बनाई गई है? यह बनाई गई है किंग कुमार गुप्ता वन के द्वारा। किसके द्वारा बनाई गई है Nalanda university? King Kumar Gupta one के द्वारा। और इसे रिनोवेट किसने किया था? इसे किया था धर्मपाल ने। धर्मपाल कौन थे? वो थे pala dynasty के जो फाउंडर थे गोपाला जी, उनके पुत्र थे कौन? धर्मपाल जी। आप यहाँ पर मैप में देख सकते हैं कि पाला एम्पायर इंडिया मैप में कहाँ पर है। हिंदू सेना डायनेस्टी जो थी उन्होंने जो है pala dynasty को हराकर जो उसके बाद शासन किया था। इसके बाद हमारी तो दूसरी डायनेस्टी आती है वो आती है चौलक्या बादामी डायनेस्टी। इसके जो फाउंडर थे वो कौन थे? पुलकेशिन वन थे। कौन थे? पुलकेशिन वन थे। और यह एस्टेब्लिश्ड कब हुई थी? 543 एडी में हुई थी। और इसकी कैपिटल कहाँ पर है? वातापी में जो है इसकी कैपिटल है, वातापी बादामी में। मैग्निफि-, मैग्निफिसेंट किंग कौन से थे चौलक्या डायनेस्टी के? तो ये थे पुलकेशियन टू, जो डिफीट किया था उन्होंने किसको? हर्षवर्धन को। कब किया था? 620 एडी में किया था। आप यहाँ मैप में देख सकते हैं कि यह जो रेड पॉइंट है यहाँ पर जो है चौलक्या डायनेस्टी थी। और यह देखिए आप देख सकते हैं कि यह किस स्टेट में आती है। यह हमारा केरला है, यह हमारा तमिलनाडु और यह क्या है? यह हमारा है कर्नाटका। आइए आगे चलते हैं। अगली जो हमारी डायनेस्टी है बहुत इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण डायनेस्टी है, इसके बारे में भी जो है एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो यह हमारी Pallavas dynasty. आप मैप में देख सकते हैं कि Pallavas dynasty कहाँ पर है। Pallavas dynasty जो है हमारी यहाँ पर है हमारा केरला, यहाँ पर कर्नाटक और यहाँ पर है तमिलनाडु। तमिलनाडु में जो है Pallavas dynasty आती है और इसके फाउंडर कौन थे Pallavas dynasty के? यह थे सिम्हा विष्णु जी। कौन थे? सिम्हा विष्णु जी। और इसकी कैपिटल कहाँ पे आप देख सकते हैं कांचीपुरम में जो इसकी कैपिटल थी, जिसे कांची भी कहा जाता है। और इस डायनेस्टी का फेमस रूलर कौन था? इस डायनेस्टी का जो फेमस रूलर था वो था नरसिंह वर्मन जी। और इन्होंने जो है महाबलीपुरम जो टाउन है एस्टेब्लिश किया था, महाबलीपुरम टाउन एस्टेब्लिश किया था और कंस्ट्रक्ट किए थे सेवन पगोडास। ये इस मैप में, इस चित्र में आप देख सकते हो, यह पिक्चर जो है सेवन पैगोडास का है। आप यहाँ पे ऐसे भी याद रख सकते हो, पी से Pallavas dynasty और पी से सेवन पगोडास। और यह किस डायनेस्टी के थे? Pallavas dynasty के। और किसने बनाए थे? यह बनाए थे फेमस रूलर नरसिंह वर्मन जी ने, जिन्होंने जो है महाबलीपुरम टाउन की भी स्थापना की थी और साथ में सेवन पैगोडास के भी जो है बनाया था। और Pallavas dynasty के फाउंडर कौन थे? यह थे सिम्हा विष्णु जी। तो यह सारी जितनी भी डायनेस्टी आज हम पढ़ रहे हैं, ये सभी डायनेस्टी जो है साउथ को बिलोंग करती हैं।
उसके बाद जो हमारी आती है वो आती है ganga dynasty. ganga dynasty के फेमस जो रूलर थे वो कौन थे? वो थे नरसिंह देव थे। और इन्होंने जो है कोणार्क टेम्पल भी बनाया था, जो कहाँ पर है? उड़ीसा में है। जो सूर्य मंदिर भी जो है इसे कहा जाता है कोणार्क टेम्पल इन उड़ीसा। आप इस चित्र में देख सकते हो, यह जो है हमारा कोणार्क टेम्पल है। कहाँ पर है? उड़ीसा में। किसके द्वारा बनाया गया था? ganga dynasty के द्वारा बनाया गया था और नरसिंह देव जी ने जो है इसे बनाया था। Temple was build by king Narasimha Deva ji of Ganga dynasty in 1250 AD में जो है यह टेम्पल बना था। और किस किस चीज के लिए जो है यह टेम्पल बना था? यह बना था to mark his victory over the Muslim invaders. और उसके बाद आता है हमारा जगन्नाथपुरी। जगन्नाथपुरी टेम्पल किसने बनाया था? तो यह बनाया था अनंत वर्मन ने। वो भी किसके थे? ganga dynasty के ही जो शासक थे। कौन? अनंत वर्मन जी ने जो है जगन्नाथपुरी बनाया था। और यह जो है चार धाम में से एक हमारी सबसे प्रसिद्ध पिलग्रिमेज साइट है। और यह किस डिस्ट्रिक्ट में है? यह है सभी पुरी डिस्ट्रिक्ट में। कोणार्क टेम्पल भी जो है पुरी डिस्ट्रिक्ट में है और हमारा जगन्नाथपुरी भी कहाँ पर है? पुरी डिस्ट्रिक्ट में है। और यह जो है one of the Char Dham pilgrimage site in India, अभी मैंने आपको बताया। उसके बाद जो हम chola dynasty के बारे में पढ़ेंगे। इस डायनेस्टी से भी जो है एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसके जो फाउंडर थे और जो सबसे पहले किंग थे वो कौन थे? वो थे विजयाला चोला जी, जो 848 एडी से लेकर 871 एडी तक जो है इन्होंने शासन किया था। और इसके जो लास्ट जो अंतिम जो रूलर थे वो कौन थे? राजेंद्र चोला थ्री, बारह सौ छतालीस एडी से लेकर बारह सौ उनासी एडी तक जो है इन्होंने रूल किया था। और chola dynasty की जो कैपिटल है वो कहाँ पे? तंजूर में है। तंजूर में the dynasty come from the fertile valley of Kaveri river. और यह डायनेस्टी कहाँ से आई थी? यह आई थी fertile valley of the Kaveri river से जो है यह chola dynasty आई थी। आई होप मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अब कुछ क्वेश्चन पढ़ते हैं जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> Chalukya dynasty was destroyed by whom? जो चालुक्य डायनेस्टी था अभी हमने उसके बारे में पढ़ा, इसे किसने जो है डिस्ट्रॉय किया था? इसे किया था राष्ट्रकूटों ने। किसने किया था? राष्ट्रकूटों डायनेस्टी ने जो है इसे डिस्ट्रॉय किया था। What was the capital of Chalukya dynasty? अभी हमने पढ़ा वंतपी, वंतपी में जो है चालुक्य डायनेस्टी की क्या है? कैपिटल है। Who build Ellora famous Kailash temple? Who built Ellora famous Kailash temple? तो यह किया था कृष्णा जी ने। और यह किस डायनेस्टी को बिलोंग करते हैं? यह करते हैं राष्ट्रकूट डायनेस्टी को। किसे? राष्ट्रकूट डायनेस्टी को जो बिलोंग करते हैं। और जो फेमस अलोरा कैलाश टेम्पल है यह बनाया गया था कृष्णा जी के द्वारा। Who was the founder of Chola dynasty? अभी हमने पढ़ा विजयाला जो थे फाउंडर ऑफ chola dynasty थे। Who was the founder of Vikramshila university? अभी हमने पढ़ा धर्मपाल जी थे जो pala dynasty के जो शासक थे, और धर्मपाल जी किसके पुत्र थे? pala dynasty के जो फाउंडर थे उनके पुत्र थे धर्मपाल जी। और उनका क्या नाम था? उनका नाम था गोपाला। क्या नाम था उनका? Gopala. Which dynasty of India is known as better rural administration? तो जो chola dynasty को जो है इंडिया की बेटर रूरल एडमिनिस्ट्रेशन भी कहा जाता है। आई होप मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह की और वीडियो के लिए मेरे चैनल positive approach के साथ बने रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।